डीप नॉलेज में आपका स्वागत है दोस्तों, मैं चितरंजन। आज आपको आर एस टू हंड्रेड में आने वाले कुछ प्रॉब्लम के बारे में और उसकी सोल्यूशन के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये प्रॉब्लम सभी को फेस करना ही है और इसीलिए इसका सोल्यूशन भी जानना ज़रूरी हो गया है। आज इसी टॉपिक पर ही मैं डिटेल्स बताऊंगा। दोस्तों ये रहा मेरा बाइक का पिछले टायर। आप अपने टायर का ग्रिप लॉक देख सकते हो। अगर यहाँ तक घिस जाता है तो आपको टायर बदलना होगा, नहीं तो आपके लिए ये जानलेवा हो सकता है। इस चीज़ को बिल्कुल भी नज़रअंदाज मत करना। दोस्तों आप जैसे भी बाइक चलाते हैं, चाहे वो सिटी राइड हो या ऑफ राइड, ये स्टॉक टायर 20,000 किलोमीटर तक चलेगा। 20,000 किलोमीटर के बाद इसकी ग्रिप लॉक तक चलेगी। अगर ये ग्रिप लॉक के बराबर हो गया है तो आप तुरंत बदल दें। और दोस्तों अगर 0 से 20,000 किलोमीटर के बीच टायर यानी tubeless tyre में puncture हो जाए तो क्या करें, ये बात आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले puncture की बात करें तो puncture होना एक नॉर्मल चीज़ है, किसी भी वक्त आपके बाइक puncture हो सकता है। puncture का सही इलाज ही इसका सोल्यूशन है। हमारा लोकल puncture दुकान पे ये सही से नहीं कर पाते हैं, ये 100% सक्सेसफुल नहीं होता है tubeless tyre में। सभी टायर मैन्युफैक्चरर कंपनी टायर तो मैन्युफैक्चर करते हैं, पर puncture के लिए कोई भी सॉल्यूशन नहीं ढूंढते हैं जो 100% वर्क करें। इसीलिए दोस्तों puncture का इलाज कुछ अलग कंपनी का मैन्युफैक्चरर ने निकाला है। उसमें से एक ये मशरूम puncture, जिसमें रबर का एक मशरूम प्लग होता है जो मशीन के जरिए tubeless tyre में इंसर्ट किया जाता है और आपका बाइक puncture प्रूफ हो जाता है। यह 100% वर्क करता है। फिर भी दोस्तों आप देख लीजिएगा, ये जो मेरे बाइक का फ्रंट टायर है और ये लॉक है, ग्रिप लॉक है, अंदर जो तीन रो आप देख रहे हो ये ग्रिप लॉक है। अगर यहाँ तक घिस जाए तो आपको टायर बदलना है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों मेरे बाइक का किलोमीटर रीडिंग 12,500, यानी ये टायर 12,500 किलोमीटर घुमा है। ऐसे में ये टायर का कंडीशन आप देख सकते हो। अभी तक ये puncture नहीं हुआ है, पर पता नहीं ये कब puncture हो जाए।
फिर भी ना दोस्तों, आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको सही से काम करना है, कुछ नॉलेज लगाना है। ज़्यादातर देखा जाए तो बाइक में छोटा-छोटा puncture ज़्यादा होता है। मेरे कहने का मतलब वन एम एम से थ्री एम एम तक होता है ये puncture का होल। इसको अगर आप लोकल puncture शॉप पे ले जाओगे puncture सही करवाने के लिए, वो लोग इस होल को पहले बड़ा करेंगे, उसके बाद बाहर से एधेसिव टाइप का रूफ इंसर्ट करेंगे। दोस्तों ये रूफ प्लग तीन से चार महीने के अंदर ही फेलूर हो जाता है, इसमें से हवा निकलने लगता है। एक बार ये हवा निकलने लगा तो आप समझ जाएगा आपका puncture तो गया और आपका टायर भी गया, क्योंकि इसमें होल बड़ा हो जाता है। होल बड़ा कर इसको प्लग करते हैं सबसे पहले, इसीलिए होल की वजह से ही ये टायर बर्बाद हो जाता है। अगर टायर में तीन चार puncture है तो आप समझ जाएगा आपको तो टायर बदलना चाहिए। और ये चीज़ आप नहीं, जो टायर शॉप वाले हैं वो बोलेंगे आप टायर बदल दीजिएगा। इसीलिए ये rope plug method से puncture ही मत करवाना। अगर आप अपने बाइक टायर को मिनिमम ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर तक यूज करना चाहते हो तो आप मेरे ये मेथड को अप्लाई कीजिएगा। इसके बाद आप नो डाउट बेफिक्र होके बाइक राइड कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर मेरे किलोमीटर रीडिंग बारह हज़ार तीन सौ दस है, पर मैंने वीडियो की फास्ट में बारह हज़ार पाँच सौ कह दिया था, तो इसीलिए एक्सट्रीमली सॉरी। तो दोस्तों आपको एक चीज़ और कहना चाहूँगा, बारिश की वजह से बाइक गिर जाता है, इसीलिए आप कभी भी गीली मिट्टी पर बाइक रखना तो आपको ऐसे एक स्टैंड पे प्लेट नीचे रखना, तभी आपका बाइक सही रहेगा, नहीं तो नीचे गिरने से इसका हैंडल बेंड हो जाता है। अगर आप घर से कहीं बाहर जा रहे हो, ऐसे सिचुएशन में आपको बाइक को लेवल हार्ड सरफेस पर ही स्टैंड करना है। ये चीज़ पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है। मेरे बाइक दो बार नीचे गिरा है, स्टैंड की वजह से एक बार गिरा था। ये हैंडल पाइप स्ट्रॉन्ग है, फिर भी ये थोड़ा सा बेंड होता है, भारी बाइक है ना, इसलिए। puncture की मेथड की बात करें तो दोस्तों सबसे पहले मेथड नंबर वन, शोरूम से बाइक लाने के बाद आप बाइक को कभी भी ऐसे एरिया में राइड मत करो जहां आपको लगे कि यहाँ puncture हो सकता है। मेथड नंबर टू, puncture होने के बाद आपको rope plug method से puncture सही नहीं करना है। मेथड नंबर थ्री, puncture होने के बाद puncture को हटाने के लिए अच्छा वाला लिक्विड यूज करना है। मेथड नंबर फोर, अगर पहले से आप रूप प्लग यूज किए हो तो आपको फिर से दोहराना नहीं है, नेक्स्ट में आपको moshroom plug यूज में लाना है। दोस्तों ये चार मेथड जो मैंने किया हूँ ये आप फॉलो कीजिएगा। ये चार method no doubt twenty thousand kilometre से ऊपर तक आपका बाइक टायर का लाइफ इंक्रीज कर देगा।
ये हंड्रेड परसेंट श्योर है दोस्तों। अगर आपको किसी चीज़ पर डाउट है तो मुझे मेरे WhatsApp number eight seven six three seven double three six five nine पर whatsapp करना। मैं आपको मशरूम प्लग दिखाने जा रहा हूँ। ये ग्रैंड पिट स्टॉप का है, काफ़ी अच्छा प्लग है। और इसमें देखिए एम आर पी फाइव हंड्रेड लिखा है, पर ये फाइव हंड्रेड नहीं हुआ था, मुझे टू फिफ्टी ऐसा कुछ हुआ था और डिलीवरी चार्ज के साथ थ्री हंड्रेड ऐसा कुछ हुआ था। तो यहाँ देख लीजिएगा दोस्तों, यहाँ सिक्स प्लग है, उन्होंने सिक्स प्लग भेजा है। तो फिलहाल कुछ नहीं, पर इसका पैकिंग काफ़ी अच्छा है। देखिए दोस्तों, ये तीन प्लग है और ये तीन प्लग, तो मुझे एक एक प्लग को फिफ्टी रुपीज़ हुआ है। और देखते हैं ये प्लग कैसा है। इसमें ऑयल लगा है, देखिए आप ये ऑयल इसका देख सकते हो हाथ में। तो देख लीजिएगा दोस्तों, ये मशरूम प्लग है और इसको हम मशरूम प्लग कहते हैं। ये बाहर से टायर में, जैसे कि tubeless tyre में इंसेट किया जाता है, उसको प्रेस करके एक पाइप में रखा जाता है। उसके बाद उसको प्रेस करने से वो ऑटोमेटिक घुस जाता है, इंसेट हो जाता है tubeless tyre में। और उसको खींचने के बाद ये जो मशरूम है वो अंदर रह जाएगा और बाहर का जो पाइप मतलब रबर है वो बाहर निकल आएगा और ऐसे में ये puncture प्रूफ हो जाएगा, हवा नहीं निकलेगा। काफ़ी अच्छा काम करता है, हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। फिलहाल इसको जैसे अंदर पैकिंग हुआ था ऐसे ही रख देते हैं। तो दोस्तों इसी तरह डीप जानकारी के लिए मेरे चैनल डीप नॉलेज को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you, जय हिंद।